नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं मुकेश पांडे ICB 24 news में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। दर्शक मित्रों, आज हमारे स्टूडियो में एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनके यह परिचय सभी लोग उनको जानते हैं, फिर भी हम आपको उनके बारे में थोड़ी सी एक डिटेल्स बताना चाहते हैं। वे हनुमान जी के परम भक्त हैं, साथ ही वो जो बोलते हैं वो करके दिखाने में मानते हैं। प्रजा के लिए हमेशा वो तत्पर रहते हैं। साथ में छः टर्म से वाघोडिया विधानसभा के वो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, विधायक रह चुके हैं। ऐसे श्री मधु श्रीवास्तव आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं। आज हम उनके पूरी जीवनी के बारे में उनसे जानेंगे। तो सबसे पहले मैं उनका स्वागत करता हूं हमारे स्टूडियो में। आपका स्वागत है।
नमस्कार।
तो मधु भाई का जो पास्ट है या भूतकाल है वो दर्शकों के दर्शकों को बताएंगे। आपका जन्म कहाँ पे हुआ, बचपन कहाँ पे बीता है, वो हमारे दर्शक मित्रों को बताइए।
नमस्कार, मैं मधुभाई श्रीवास्तव, vadodara शहर में और वाड़ी कोकण फड़िया में मेरा घर में जन्म हुआ था।
जी।
सन उन्नीस सौ बावन में जन्म मेरा हुआ था और बचपन मेरा पूरा वाड़ी एरिया में गया। पढ़ाई लिखान जो भी किया gujarati के अंदर मैंने किया, और जब होश संभाला तब से मैंने एक ठेस ली थी, टेक ली थी कि सेवा का काम करना, धर्म का काम करना और कोई भी गरीब लाचार पे कोई जुल्म करता हो तो उसको बचाने का प्रयास करना, ये काम करते आया हूँ मैं। आज पहली बार मैं कॉरपोरेटर बना vadodara शहर के अंदर। पहले बीजेपी से चुनाव जीता, फिर नि-, फिर निर्दलीय चुनाव कॉरपोरेशन का जीता, उसके बाद फिर मैं विधायक बना।
जी। जी।
और विधायक बनने के बाद जो काम मैं टेक ली थी बजरंगबली दादा की, बजरंगबली की दादा की जो आज सैंतालीस वर्ष होने आए, दर शनिवार को मेरे को हनुमान चालीसा बोलना, पांच भजन करना, और पलाठी मार के बैठना, और फिर इतना पाँच भजन होने के बाद कोई प्रजा का काम होए, कोई गरीब का काम होए, कोई भगत का काम होए, कोई राजकीय काम होए, वो करने के सुलझान करते आया हूँ मैं।
मधुभाई राजनीति में आने से पहले क्या थे, शुरुआत कहाँ से हुई?
मैं पहले कह चुका हूँ कि मेरा जन्म वाड़ी एरिया में हुआ और वाड़ी एरिया के प्रख्यात है, जैसे अहमदाबाद के अंदर खाड़िया बोला जाती है, ऐसे हमारे vadodara शहर के अंदर वाड़ी बोला जाता है।
जी। जी।
ऐसे एरिया में मेरा जन्म हुआ था और संघर्ष भी किया है, सभी लोगों के लिए संघर्ष करते आया हूँ और सच्चाई पे चलते आया हूँ।
जी।
सच्चाई की हमेशा जीत होती है, छेले होती है या पहले होती है, पर जीत तो होती है। वो जीत के आधार पे आज मैं भी लोगों के साथ चल रहा हूँ और सेवक तरीके चल रहा हूँ।
जी।
ऐसा भी नहीं कि मैं विधायक बन गया हूँ, मैं बहुत बड़ा आदमी बन गया हूँ, मेरे को मिलने नॉर्मल से नॉर्मल आदमी, कोई भी जाति का जात पात भेदभाव भाव अगर कोई भी मेरे को मिलने आता है, सिर्फ मैं पूछता हूँ बताइए किस लिए आए हो, क्या काम है, और मेरे से जो हो रहा है तो मैं कर सकता हूँ, और मेरे से जो होता है मैं दाखला लिख देता हूँ, मेरे विधायक पत्र पर भी मैं उनको अभिप्राय लिख देता हूँ।
जी।
कोई नौकरी के लिए आता है, कोई बदली के लिए आता है, कोई अच्छे काम के लिए आता है, कोई थोड़े घने बुरे काम के भी लिए आता है, फिर भी मैं उसको मार्गदर्शन दे, दे, दर्शन देने के प्रयास करता आया हूँ। ये मेरे जीवन के अंदर है। बचपन से लेकर कॉरपोरेशन का इलेक्शन जीता, कॉरपोरेशन के जीतने के बाद विधायक बना, और विधायक बनने के बाद एक का टेक अधिक अच्छा कार्य करना वो करता आया हूँ। पिछली ज़िंदगी मेरी ऐसे एरिए में गई है जो एरिया आपको पहले कह चुका हूँ कि जैसे अहमदाबाद में खाड़िया बोलते थे, इसी तरह मेरा वाड़ी एरिया है, उसमें रहकर भी मैंने सभी, सभी पक्ष को लेकर, सभी जाति को लेकर, सभी लोगों को लेकर साथ में चला हूँ।
जी। जी। आपके परिवार में कौन-कौन हैं प- सदस्य और आप अपना आदर्श किसे मानते हैं?
मेरा आदर्श तो बजरंगबली दादा है,
जी।
जो मैं मेरी मूछ की रेख नहीं फूटी तब से मैं बजरंगबली दादा को मानता आया हूँ ना, आज भी मान रहा हूँ।
जी।
और बजरंगबली दादा को मानते हुए इसलिए आदर्श बजरंगबली दादा को मानता हूँ, फिर मेरे माता पिता को मानता हूँ।
जी।
वही मेरे आदर्श है, वही मेरे भगवान है, वही माता पिता है। तुम ही हो माता, तुम ही हो पिता, तुम ही हो सखा, तुम ही हो बंधु, वही उनको आज मानता हूँ। भले मेरे माता पिता नहीं है, फिर भी रोज सुबह नहा धोकर बजरंगबली का नाम लेता हूँ, बजरंगबली का नाम लेकर सीधे ही मेरे माता पिता का नाम लेता हूँ कि जिसने मुझे जन्म दिया है, इस धरती पर मुझे अवतार दिया है। मैं उनका कर्तव्य निभाने के लिए मैं कार्य करता हूँ। जीवन में आए हैं, सभी को जाना है, कोई अमर फल खा के आया नहीं हूँ।
जी।
सब अच्छा कार्य करोगे तो अच्छा बोलेंगे, बुरा काम कार्य करो तो बुरा बोलेंगे। कोई के काम के आधार पर कभी मेरे को तीसरा तीसरी आंख भी बताना पड़ती है, कभी कभी चौदहवां रतन भी बताना पड़ता है मेरे को, पर मेरे बन मेरे लिए नहीं, मेरी प्रजा के लिए।
जी।
वो भी कोई अधिकारी नहीं मानता हो तो। बाकी मैं सरस आज की तारीख में कहीं भी मेरा काम सब अधिकारी मानते हैं, पुलिस तंत्र भी मानता है, सरकारी तंत्र भी मानता है, कलेक्टर श्री भी मानता है, कमिश्नर श्री भी मानते हैं, मानते आए हैं कि मैं विधायक हूँ, रूलिंग पार्टी का धारासभ्य हूँ, भारतीय जनता पार्टी का विधायक हूँ, फिर भी मेरे को मानते आए और सब लोग मानते हैं मेरा काम।
जी।
मेरा जो भी काम छोटा मोटा होता है, चाहे पुरवठा का काम हो, चाहे कलेक्टर श्री का काम हो, चाहे डीडीओ साहब का हो, चाहे तालुका विकास अधिकारी का हो, चाहे पीएसआई हो या पीआई का, कोई भी काम होता है तो फ़ोन करता हूँ, अवश्य काम होते हैं। इतनी मेरी मैं आपको कह सकता हूँ।
आपके परिवार में कितने भाई बहन हैं और परिवार में राजनीति से जुड़े हुए कितने लोग हैं?
राजनीति में तो ऐसी बात है कि मेरी माँ और मेरी माँ की दूसरी बहन
जी। जी।
और मेरे पिताजी और मेरे पिताजी के दूसरे भाई, मेरे पिताजी ने भाई अंकल सगे थे, मेरी माँ और मेरी मौसी दोनों सगी थी, और दोनों भाइयों का और दोनों मौसी का, हम चार भाई एक तरफ है, चार भाई कांग्रेस में है।
जी। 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 जी।
जो चंद्रकांत श्रीवास्तव कहते हैं वो हमारे बड़े भाई है, आदर्श हम उनका करता हूँ, उनको नमाम करता हूँ, और वो कांग्रेस में काम करते हैं, मैं भारतीय जनता पार्टी में काम करता हूँ।
जी। जी।
वो कांग्रेस की नीति पे चलते हैं, मैं भारतीय जनता पार्टी हिंदू तत्पर पर चलने वाली सनातन धर्म को मानता हूँ, वो, वो, मा, वो मातम पर चल रहा हूँ मैं।
जी।
ये फर्क इतना ही है दोनों भाइयों में, बाकी खून तो एक ही है। हम कहीं भी कुछ हुआ होगा परिवार का तो हम चार भाई वो ने चार भाई, ये आठे आठ भाई, आठे आठे भाई सगे भाई जैसा समझो, काका मासी के चार चार आचार ने आठ भाई थे, और उसके उसके सभी बच्चे आज की तारीख में बड़ौदा शहर के अंदर हम लोग दो सौ से ढाई सौ भाई बहन काका बहन सब लोग हैं, लड़की है लड़के हैं सब कुछ।
जी। आपके बेटे भी राजनीति में हैं।
हाँ, मेरा बेटा दीपक श्रीवास्तव दो बार कॉरपोरेशन का चुनाव जीता है।
जी।
ये बार शायद फॉर्म में कुछ गलती और डिस्पोर्ट हुआ तो फॉर्म अधिकारी ने रद्द किया है। मैं उसके लिए मैं कोई विरोध करता नहीं और ऐसा भी कभी हो गया हो, चाहे कोई मतदार के साथ मेरा बोलना चालना हुआ हो कि शायद आपके मीडिया के साथ भी मेरा कोई बोलना चालना हुआ होगा तो मैंने उस सामने बोल दिया होगा, पर वापस दोबारा कभी झगड़ा करने का या वेर करने का मैं सीखा नहीं और मैं वेर करता भी नहीं हूँ।
जी। ग,
और हाँ गलत गलत काम करना सीखा नहीं और कोई मेरे विरोध में बोला होगा, दोबारा मैंने उसको मुड़ मुड़ के जवाब नहीं दिया होगा मैं ये कर दूंगा तो कर दूंगा।
गलत कुछ नहीं।
ठीक है, अधिकारी अधिकारियों के साथ तो चलता ही रहने का है, प्रजा का काम करना है और प्रजा के काम के लिए मुझे कुछ भी अधिकारी के साथ बोलना पड़ता है।
जी। आपके बारे में ये कहा जाता है कि आपको तैरने का और घोड़े सवारी का भी बहुत शौक है।
ये सच बात बोली आपने।
जी।
ये बात का गर्व है मेरे को।
जी।
और मैं पहले कम से कम तेरह के चौदह साल की उम्र में इसको मोहम्मद तालाब कहते हैं और आज उसको महादेव तालाब बोल रहे हैं।
जी। जी।
उस तालाब के अंदर मैं तैरता था, मेरे बराबरी का कोई तैर तैरना तैरता नहीं था। अभिमान की बात नहीं करता हूँ। मैं श्वास इतना घुटता था कि एक डाई मारता था, ठेठ बीच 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 में जाकर निकलता था। वो तैर तैरता था ना, वो तालाब के अंदर कम से कम नहीं तो पंद्रह बीस साल तक तालाब में नहाया धोया रहा हूँ।
जी।
फिर फिर उस तालाब के अंदर घोड़े सवारी करी है मैंने।
जी।
मैंने चार घोड़े खरीदे थे, चार चार घोड़े बीमार होके मर गए, पर चार चार घोड़े को खड़े होकर तालाब के चारों तरफ खड़े रह के भी शौक निभाता था मैं। घोड़े सवारी का भी शौक निभाता था, सब चीज़ का निभाता आया हूँ।
जी।
आज शायद तो लोग मेरे को थोड़े घने पिक्चर के शूटिंग वूटिंग में ही बुलाते हैं, तो चौकस मुझे शौक है तो उसके लिए भी मैं जाता हूँ।
जी। आपकी राजनीति की शुरुआत कहाँ से हुई, आपको कहाँ से प्रेरणा मिली कि आपके लगा कि मुझे अब राजनीति में जाना चाहिए, ऐसा क्यों लगा आपको?
ये इसी इसी वाड़ी एरिया के लिए, वाड़ी एरिया के अंदर उस टाइम पे पुलिस कम थी और कुछ ज़्यादा दंगे फसाते होते थे हमारे वाड़ी एरिया के अंदर।
जी। जी। जी।
छः महीना नहीं होता था, कर्फ्यू लग जाता था।
जी।
छः महीने के दरमियान में कई लोगों को जेल में जाना पड़ता था। वो एक वाड़ी एरिया के नाम से जब भी धमाल हुई तो हमें पकड़ के सीधा बड़े घर भेज देते थे।
जी।
जब तक शांत नहीं पड़े तब तक हमको घर से छोड़ते नहीं थे। वो वो उसके आधार पे और प्रजा के तकलीफ के आधार पर, इसलिए मैंने सोचा कि कुछ ऐसा काम करें कि पुलिस भी अपने साथ रहे और प्रजा का भी काम हो।
जी। जी।
इसलिए मेरा, मैंने खुद ने विचारा, राजकीय मेरा कोई गुरु नहीं, मैं मेरे मेरे आत्मा को लगा कि इस तरह करना चाहिए, इसलिए मैंने पहले रंजीत सिंह गायकवाड़ संसद की चूंटनी लड़ते थे।
जी। जी।
उसी दौरान में मैं बजरंगबली के मंदिर पे जाता था ना, वहाँ ही मेरे को मिलने आए रंजीत सिंह गायकवाड़ के, जो बड़ौदा शहर के गायकवाड़ के बात हैं।
जी।
वो पहली दफ़े वो मेरे को मिलने आए कि मधु जी आप हमारे पार्टी में आ जाओ और काम करो। मैं कहा आपका मैं काम करता हूँ पर मेरा काम अलग है, मेरा प्रजा का सेवा करने का काम है, आपका मैं काम करता हूँ, ठीक है।
जी।
तो बोला फिर हमारी पार्टी में आ जाओ।
जी।
ऐसी बात हुई, इसी बात के अंदर उनका उनको उनके संसद के चुनाव में मैंने काफ़ी काम किया और वो काम करा, उसमें मेरे को मालूम पड़ा कि राजनीति क्या है।
जी।
मैं खुद समझा राजनीति के अंदर किस तरह है। तो उनको काम करने के बाद फिर कॉरपोरेशन का इलेक्शन आया, मैं पहला इलेक्शन लड़ा,
जी। पहला इलेक्शन आपका निर्दलीय था या कोई पक्ष से?
अपक्ष था, अपक्ष निर्दलीय था।
जी।
पहला इलेक्शन में लड़ा उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ अस्सी में, और उन्नीस सौ अस्सी में छः सौ बाईस वोट से मैं हार गया था।
जी।
हार जाने के बाद जहाँ काउंटिंग था वहाँ से चलते चलते आया, सबको हाथ जोड़ते जोड़ते आया कि भाई मैं हारा नहीं हूँ, मैं जीता हूँ, आधी रात को बोलना मैं आपके आपके आपका सेवक तरीके काम करूँगा, ऐसा बोलते बोलते मैं निकला था।
जी।
और कुदरती कॉरपोरेटर कोई था, उनको हेटेक आया, हेटेक होने के बाद फिर पेटा इलेक्शन आया।
जी। जी।
पेटा इलेक्शन के दरमियान में भारतीय जनता पार्टी के नेता मेरे को मिलने आए और मिल शास्त्री बाग के अंदर, जहाँ मैं शास्त्री बाग में बैठा था वहाँ मिलने आए चार पांच मेरे नेताओं के, मधु जी आपको मिलने आए हैं, हाँ बताइए क्या काम है।
जी। जी।
बोले पेटा इलेक्शन में आपको हम भारतीय जनता पार्टी टिकट देती है और आपको लड़ना। मैं कहा लड़ने वाला ही हूँ ना, जीतने वाला ही हूँ, उसमें कोई दो मत की बात ही नहीं है।
जी।
मेरी प्रजा मेरे साथ में रहेगी और चौकस में लड़ने वाला हूँ। नहीं नहीं आप आइए, कल आइए, अपने मीटिंग करेंगे, पार्टी के नेता को बुलाता हूँ और इस तरह करता हूँ। उसी टाइम पे मेरे को टिकट दी गई और उसी टाइम पे मैं जंगी बहुमति से भारतीय जनता पार्टी के कमल के निशान पर जीता।
जी। जी।
जीतने के बाद दो ढाई साल के बाद फिर कॉरपोरेशन का इलेक्शन आना था।
हाँ।
उस दरमियान के दरमियान में ये संसद सभ्य की चुनाव वापस आया, उसमें जसपाल सिंह जी को खड़े किए।
जी।
भारतीय जनता पार्टी ने।
जी।
और उस टाइम पे जसपाल सिंह पुलिस कमिश्नर थे। मुझे उनसे पे इतनी प्रेरणा हो गई कि नहीं, ये आदमी पुलिस कमिश्नर होते हुए भी जो प्रजा की सेवा करने के लिए और संसद सभ्य बनने के लिए और देश की सेवा करने खड़ा है और राजीनामा कमिश्नर का देकर भी भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे हैं, तो सब अवश्य इनको सपोर्ट करना चाहिए।
जी। जी।
तो उस टाइम पे मैंने बुलेट नया खरीदा था, तो बुलेट लेकर मैं आगे चलता था और जसपाल सिंह उन जीप में पीछे सबको मिलते थे और मैं पूरे वाघोड़िया के अंदर भी घूमा, बड़ौदा शहर में भी उनके साथ घूमा।
जी। जी।
फिर भी उनका नसीब था, भले भले उनकी हार गए। हारने के बाद फिर विधानसभा का इलेक्शन आया, फिर से विधानसभा का इलेक्शन आया।
जी।
बाद में मैंने कहा कि भाई अपने पुलिस कमिश्नर जसपाल सिंह ने संसद की चुनाव लड़ा है,
जी।
हार गए तो भले आ गए, तीन जगह तो लीड मिला है अपने, दो जगह लीड मिला है विधायक का, तो उनको विधायक का टिकट वहाँ पर दी, दे, देना चाहिए।
जी। दीजिए। जी।
उस टाइम पे थोड़ी गर्मा गर्मी हो गए। उस टाइम पे नलिन भट्ट भी कॉरपोरेटर थे और नलिन भट्ट संगठन में आगे बढ़ करते थे।
जी।
ऐसे नलिन भट्ट के साथ बातचीत हुई, मैं कहा भाई अपने इनको संसद लड़ाया है तो इनको अपने विधानसभा लड़ाने में क्या बात है, विधायक लड़ाओ इनको।
जी। जी।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, वो तो पार्टी करेगी, यूँ करेगी, कि आपको बोलने का नहीं, यूँ है। तो मैंने बोला भाई मेरा सजेशन ये है, उनको आप विधा विधायक की टिकट दीजिए और लड़ाइए।
जी।
बोले नहीं वो नहीं देंगे। मैं नहीं दोगे तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा।
अच्छा,
तो उसी टाइम पे मैंने पार्टी छोड़ दी।
मतभेद हुआ।
मतभेद हुआ, भारतीय जनता पार्टी उसी टाइम पे छोड़ दी।
जी।
छोड़ने के बाद फिर मैं अपक्ष चुनाव लड़ा और मैंने लोकशाही मोर्चा बनाया।
जी।
लोकशाही मोर्चा के अंदर मेरे बड़े भाई को भी मैंने खड़ा किया, जिसका नाम चंद्रकांत श्रीवास्तव, जो मेरे चाचा के लड़के के नाते, मेरे मासी के लड़के के नाते, और हम एक ही खून है, उनको लोकशाही मोर्चा में खड़ा किया।
जी। जी।
दूसरे चार पांच जन को और को खड़ा खड़ा किया। मस्के जी था जो प्रतापनगर में नामचीन थे मस्के करके, उनको हमारे पार्टी में लेकर हमने उसी टाइम पे लोकशाही मोर्चा के अंदर कम से कम पंद्रह से बीस आदमी उम्मीदवार खड़े करे थे।
जी।
उसमें हमारे पांच उम्मीदवार आए थे। तो पांच उम्मीदवार आने के बाद जसपाल सिंह ने दूसरा पक्ष खोल दिया था उसी टाइम पे, तो जसपाल सिंह की सीट ज़्यादा आई गई, तो हमारे दोनों के मिक्स हुए और बीजेपी के सब इकट्ठे होकर जसपाल सिंह को मेयर बनाया।
जी। जी।
डेप्यूटी मेयर नलिन भट्ट को मैंने बनाया कि अब अब भले कुछ भी हो गया, अब साथ में हो जाओ और साथ में चलो। तो जसपाल सिंह को पहला मेयर बनाया बड़ौदा शहर का, हमारे पांच जन के वोट से।
मधुभाई श्रीवास्तव, चंद्रकांत मस्के और दो एक दो लेडीज थी और पांच होकर हम और हमारे सब मिलके
जी।
उसी दौर से फिर चले, बाद में चले चले तो फिर निर्दलीय चुनाव विधायक का वाघोड़िया लड़ा मैं।
फर्स्ट टाइम, पहली बार।
फर्स्ट फर्स्ट टाइम लड़ा वाघोड़िया का।
जी।
तो वहाँ भी वही मेरा हुआ, मैं 635 वोट से हार गया।
जी।
वाघोड़िया में 635 वोट से हार गया, कॉरपोरेटर तो चालू था मैं।
जी।
फिर पाँच साल तक मैंने वाघोड़िया की सेवा करी।
जी।
मैं उस टाइम पे भी चुनाव हारने के बाद भी मैंने हाँ एक घंटा भाषण किया, हार मेरी हुई और सीधा बाहर निकला और प्रजा को मैं बोला कि मेरी हार नहीं हुई है, ये जीत मेरी हुई है, जीत आपकी हुई है और मैं जब तक जिंदा रहा, मेरी सांस में सांस रही, तब तक मैं वाघोड़िया की प्रजा का माँ माँ बहन वडील जब पर जा, जाति पर जा, जाति वाले सबका मैं काम करूँगा, ये आपको सूचना देता हूँ।
लोगों के काम करते रहे।
बड़ौदा में कोई भी काम होगा मैं आपके लिए आधी रात को बैठा हूँ। और पाँच साल तक गया। फिर पाँच साल के बाद फिर अपक्ष चुनाव में लड़ा।
जी।
अपक्ष चुनाव लड़ा तो इतना वोट मेरे को मिला कि बीजेपी का वोट, कांग्रेस का वोट, जनता दल का वोट, सबका वोट गिनने के बावजूद भी, सबके इकट्ठे करने के बाद भी दस हजार वोट से जीता था।
हाई लीड से आप जीते।
पहले, हाँ, पहले अप, विधायक का।
जी।
उसके बाद फिर क्या चुनाव आए और चुनाव के बाद में आ, मेरे को केशु बापा ने बुलाया, जो केशु बापा चीफ मिनिस्टर थे, मेरे को बुलाया गया, मधु भाई आप हमारे साथ में रहो, पहले हमारे थे, आप क्यों चले गए?
जी। जी।
तो मैंने कहा मैं खाली मनभेद हुआ था, दूसरा कुछ नहीं हुआ था।
जी।
पार्टी छोड़ने का कारण इतना ही था, कोई और पार्टी छोड़कर भी मैं किसी में नहीं गया, निर्दलीय रहा हूँ, अपक्ष रहा हूँ और बीजेपी में आया हूँ। फिर भी बीजेपी ने मुझे विधायक की फिर टिकट दी वाघोड़िया में, और बीजेपी ने मेरे को सतत पांच दफे विधायक की टिकट दी, यानी मैं छः बार विधायक तरीके वाघोड़िया एक सौ छत्तीस मत विस्तार का विधायक बन बना और बनता रहा और हूँ अभी सातवीं टर्म भी जीतूंगा और जीत मेरी निश्चित है।
जी। जी।
मेरे को आशा है, मेरे मतदारों पे आशा है, मेरे भाइयों पे आशा है, मेरे कार्यकर्ताओं पे आशा है और मुझे मेरे बजरंग बली दादा पे विश्वास है, सौ टका विजय होगा मेरा।
जी। जी। आपकी लोकप्रियता इतनी है कि छह टर्म से आप विधायक हैं वाघोडिया मत विस्तार से, लोगों के काम भी इतने किए हैं। आपके बारे में कहा जाता है कि आपने दूसरी टर्म में वाघोडिया की जनता के लिए नर्मदा का पानी लाने की ठानी और वो आप ला कर के रहे हैं। साथ में ही आपने महिसागर के कई गांवों में महिसागर का पानी पहुंचाया है और ये आपने पूरा किया वचन, इसके बारे में क्या है?
अच्छा, पानी की बहुत बड़ी हमारी समस्या होती है। अच्छे सवाल मुझे पूछा है आपने।
जी।
पानी की समस्या वो होती थी, देव डैम से पानी आता था और गांव में आवे नहीं आवे और पानी पीने के लिए बहुत तकलीफ पड़ती थी।
जी। जी।
काफ़ी हैंडपम्प बनवाया हमने, ट्यूबवेल बनवाया, तो भी पानी की समस्या होती थी।
जी।
और नर्मदा का पानी खेतरों में पानी आता था, तो मेरे मैंने ध्यान दोरा कि भाई नर्मदा का जब पानी खेतर तक पहुंचता है तो नर्मदा का फिल्टर वाला पानी आपके घर तक पहुंचना चाहिए।
जी। जी।
ये टेक लेता हूं मैं और ये आपको खातरी देता हूं कि सरकार में रजूआत करके धारदार रजूआत करूंगा और रजूआत के आधार पर मैं वाघोड़िया मत विस्तार के वाघोड़िया तालुका के लोगों को नर्मदा का पानी घर तक नल आएगा वो पिलाऊंगा। आज वो पूर्ण होने की तैयारी में नर्मदा का पानी। इसी तरह बड़ौदा शहर के गांव आते हैं मेरे, अनगढ़ आता है, कोटना आता है, कोयली आता है, नंदेसरी आता है, सोखड़ा आता है, हाँ, और वो हाँ
जी। जी। तिहत्तर गांव। जी। तिहत्तर गांव हैं पूरे जिसमें आपने ये महीसागर का पानी लाए हैं। और जो
वो हाँ, ऐसे ही मैं ये नया विस्तार मेरा आया बड़ौदा तालुका का, तो मैं बड़ौदा तालुका में वचन दिया कि भाई जिस तरह मैं वाघोड़िया तालुका के अंदर नर्मदा का पानी पिला सकता हूँ, तो इसी तरह मैं महिसागर माता का भी आप लोगों को पिला सकता हूँ।
वाघोड़िया में। जी। जी।
मैं ये टेक लेता हूँ। वो टेक भी ली, वो टेक भी मेरी भगवान ने पूरी करी, वो टेक भारतीय जनता पार्टी के अधिकारी ने भी पूरी करी। मैं अधिकारियों का भी न, न, नमन नमन करता हूँ और मेरी भारतीय जनता पार्टी का भी मैं बहुत नमन करता हूँ कि सही में विकास का कार्य किया है।
जी।
और बोहत्तर गांव की योजना मंजूर हो गई है और लगभग चालीस से पचास टका काम हो गया है। छः महीने के बारिश के बाद, छः महीने के बाद सभी बोहत्तर गांव महिसागर माता का पानी फिल्टर वाला पिएंगे, ये खातरी करता हूँ मैं।
जी। आज जहां एक तरफ बड़ौदा शहर में कई एरिया ऐसे हैं, कई विस्तार में पानी की समस्या है, किंतु वाघोड़िया मत विस्तार में कभी भी पानी की किल्लत को लेकर के कभी किसी भी प्रकार की आवाज़ नहीं उठ पाई है, ना खेडूत के तरफ से ना जनता के तरफ से। तो ये श्रेय आपको जाता है, इसके लिए आपको कितना संघर्ष करना पड़ा है?
नहीं, मैं संघर्ष इस बारे में करता हूँ।
जी।
पहले तो ठीक है कि टेलीफोन पे चलता था, अभी तो टेक्निकल टेक्नोलॉजी का आ गया है, मोबाइल पर फटाफट काम हो जाते हैं।
जी। जी।
सिर्फ मोबाइल पर मुझे कहते हैं कि भाई आज हमारे खेतर सूख रहे हैं और नर्मदा का पानी छूटे फल फलानी नहर से, तो मेरे को आप नंबर दीजिए, मैं अधिकारी से बात करता हूँ और तुमको रिलीफ करता हूँ, और काम तुरंत हो जाते हैं।
जी।
नर्मदा योजना के अधिकारी या सुपरवाइजर तुरंत अपनी बात सुनकर जहाँ जहाँ पानी छोड़ना है छोड़ते हैं।
जी।
ये भारतीय जनता पार्टी की देन है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी के जो भी मिनिस्टर हो उनकी भी देन है, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ।
आपके बारे में कहा जाता है कि आप हनुमान जी की बहुत ही पूजा करते हैं, परम भक्त हैं, और कई ऐसे किस्से हुए हैं कि कोई भी मीटिंग के लिए आया हो पर शनिवार है तो पहली प्रायोरिटी आप हनुमान जी मंदिर पर ही जाके पूजा करने में ही देते हैं, क्या है?
ये मेरी वर्षों की टेक है, जब मैंने पहले भी कह चुका हूँ
जी।
कि मेरी मूछ की रेख नहीं फूटी थी तो छोटी सी डेयरी थी और बजरंगबली दादा भी छोटे थे, पर वो मैं नीचे धरती पर बैठकर भी शनिवार के दिन हनुमान चालीसा पांच भजन हुए, बाद में जो उठकर किसी का भी काम हो करने का प्रयत्न करता हूँ।
जी। जी। जी।
चाहे भले शनिवार के दिन प्राइम मिनिस्टर आए हुए कि चाहे मुख्यमंत्री आए हुए या कोई भी मंत्री आया हुए, और शनिवार के समय पे साढ़े छः बजे हो सांझ के, तो कहाँ भी हो वहाँ से उठकर सीधा बजरंगबली के मंदिर पर सात के टकोरे में बैठ जाता हूँ।
जी। जी।
आज भी वही बांध निमित्त है और वो बजरंगबली का आशीर्वाद है।
नियम।
और साक्षात बजरंगबली हकीकत में मैं अमेरिका होऊंगा या बॉम्बे होऊंगा या दिल्ली भी होऊंगा और शनिवार कदाच होगा यहाँ तो अवश्य आने के मैं प्रयास कर रहा हूँ।
जी। जी।
मेरे को बजरंगबली दादा कोई ना कोई गाड़ी मिल, मिल जाती है और जो बस आ जाता हूँ मैं।
जी। ऐसा कोई वाकया हुआ है कि कभी आप बाहर गए हुए हैं और शनिवार पड़ा है, तब कैसे आपने पूजा की है या मैनेज किया है?
एक समय था मैं अमेरिका गया था और अमेरिका के दरमियान में मेरा शनिवार को आना इधर तय था।
जी। जी।
उस टाइम का मेरा प्लेन शायद लेट पड़ गया, आया नहीं।
जी।
तो मैं अमेरिका में एक रूम में बैठकर बजरंगबली की तस्वीर लेकर और मोबाइल चालू करके यहाँ बड़ौदा मेरे बजरंगबली मंदिर पर मैंने कहा कि आप लोग पेटी ढोलक बजाकर हनुमान चालीसा चालू कर दो, मैं यहाँ हनुमान चालीसा खुद कर रहा हूँ।
जी। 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 जी।
और उधर उनका मेरा आवाज़ उन पे जाता है, उनका आवाज़ मेरे पे आता था और मोबाइल चालू करके भी मैंने हनुमान चालीसा किया है।
जी। जी।
ऐसा कई बार हुआ है, दो चार दफ़े ऐसा मैंने किया है। पर सात बजे तो अवश्य मेरे बजरंगबली को मैं कहीं दुनिया में भी गया हूँगा तो सात से लेके आठ नौ दस बजे तक तो उनके धुन में रहता हूँ मैं।
जी। यानी टेक्नोलॉजी इतनी झड़पी है कि टेक्नोलॉजी के आधार पर आप अपने मंदिर पर उपस्थित रहते हैं और पूजा करते हैं।
चौकस।
जी। आपके फिटनेस का राज क्या है? आज आप इतने फिट दिखाई देते हैं, फिल्मों में भी काम करते हैं, तो इतना फिट कैसे रह पाते हैं, क्या करते हैं इसके लिए?
मैं जिम करता हूँ,
जी।
पहले मैं महाराष्ट्र क्रीड़ा मंडल में मलखाम करता था मैं।
जी।
हमारे वाड़ी एरिया में महाराष्ट्र क्रीड़ा मंडल बहुत प्रख्यात था और वहाँ मलखाम की दो लकड़ियाँ इसको पो, पोल होते थे बाहर, वो पोल पे मैं मलखाम करता था।
जी। पोल होते थे वो। जी। जी।
अंदर वो अखाड़ा था, अखाड़े में थोड़े डंड में टक मारता था।
जी।
उधर से फिर अपने अपने छेल्ली फोड़ के अंदर कांति भाई पटेल थे, उनने अखाड़ा खोला था, उनके पास भी मैं मेहनत करने जाता था।
जी।
फिर उसके बाद अब मैंने तो मेरा खुद का ही बना लिया हूँ, मैं खुद के लिए थोड़ी घनी मेहनत करता हूँ या मेरे परिवार के लोग करते हैं।
जी। जी।
मेहनत तो करता हूँ, जब टाइम मिलता करता हूँ। लोगों की सेवा के अंदर दरमियान में अवश्य सुबह रात को सोता हूँ तो सुबह छः बजे पहले उठ जाता हूँ।
जी। जी।
और छः बजे उठकर थोड़ा चल लेता हूँ, थोड़ा अखबार बात लेता हूँ, थोड़ा फिर बजरंगबली का नाम ले लेता हूँ, फिर माता पिता का नाम लेता हूँ और नहा धो के फिर बाज़ार में निकलता हूँ लोगों को काम करने और करता आया और करता रहूँगा।
जी। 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 अभी आपने जैसे कहा कि माता-पिता की पूजा करते हैं, आप माताजी और पिताजी को भी इतना मान देते हैं कि माताजी के नाम पर आपका चांदोद में एक होटल भी है।
हाँ, वो इसलिए कि उस टाइम पे बहुत तकलीफ पड़ती थी।
जी।
मेरे पिताजी अकेले नौकरी करते थे और पिताजी अकेले कमाने वाले थे।
जी। जी।
हम चार भाई थे, हम चारों भाइयों में सब पढ़ाई करते थे।
जी।
हमारी एक बहन है, उन उनके भी पढ़ाई में काम करते थे।
जी।
पिताजी सबका करते जाते थे। उसी दरमियान के अंदर
जी।
हमने उस दरमियान में रात को बारह बजे मैं आता था घर पे,
जी।
और बारह बजे के बाद मेरे पिताजी बहुत
सख्त थे।
सख्त थे और बिल्कुल न्याय वाले थे।
जी।
हम चार भाइयों के अंदर ज़्यादा पिटाई हुई होए, ज़्यादा ड्राई क्लीन के साथ धुलाई हुई होए तो मधु श्रीवास्तव है कि जो मेरे पिताजी ने मुझको मारा है और गुनाह किया है तो मारा है।
जी। जी।
मैं मैं पिताजी को आज भी भगवान मानता हूँ, उनके आधार पर चलता है हूँ।
उनके आदर्शों पे आज भी चलते हैं। जी।
तो मेरी माँ के आधार पर मैंने चांदोद में एक छोटा सा आश्रम था जो खंडित हो गया था, जो जर्जर हो गया था, गिर रहा था तालाब के किनारे पे, और ट्रस्टी होके जाकर मिला कि भाई ये भी ये इसको जो आपको मेरे को देना हो तो सर, सरकार के कायदा धोरण पे और कस्टोडियो में से मंजूरी लेकर मैंने हर्राजी में लिया और उसको तोड़ दिया।
जी। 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 जी।
तोड़ने के बाद मैंने किनारे से ठेठ उचक उचक कर बनाया, तब बनाया तो इतना ही लोग बोले कि इसका क्या नाम रखोगे, तो मैं कहा इसका नाम लीलाबा होटल, कि जो मेरी माँ का नाम लीलाबाई है, वो रखा था मैं।
जी।
आज होटल है, आज सब परिवार के लोग जाते हैं और परिवार लोग जाते हैं, स्नान करते हैं, नर्मदा माता के दर्शन करते हैं।
जी।
और मैं हमेशा जाता रहा हूँ, बरसों से जाता था, आज भी जाता हूँ।
जी।
और गंगा दशहरा के टाइम पे अवश्य जाना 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 नर्मदा किनारे पे और गंगा दशहरा की आरती करना, वो भी फ़ायदा, वो फल वहाँ के बुधे और ब्राह्मण श्री मेरे को बुलाकर इतना भी मेरे के लिए करते हैं, वो भी मेरे लिए बहुत आनंद की बात है।
जी। आप वाघोडिया में छः टर्म से विधायक हैं, वाघोडिया विधानसभा से। वहाँ पर आपने कई काम किए हैं, रोड रास्ते भी दुरुस्त किए हैं, क्योंकि पहले गांव में कच्चे पगडंडियाँ हुआ करती थी और वहाँ पर आज अच्छी सड़कें, अच्छे रास्ते दिख रहे हैं। दूसरी बात कि वहाँ पर इंडस्ट्रीज़, उद्योगों को आपने ला करके कई लोगों को रोजगार दिया है, क्या कहना चाहेंगे?
ये प्रश्न भी अच्छा आपने मेरे लिए पूछा है।
जी।
ये प्रश्न का सवाल ये है कि मैंने जब विधायक बना वाघोड़िया मत विस्तार के अंदर, तो पहले तो गांव में जाना होता
जी। जी। जी।
तो बारिश के टाइम पे जो हाथ में जूते उचक कर गांव में लोग जाते थे, कोई बाहर गांव से आया हुआ है
कच्चे सड़कें। जी। जी।
तो। ये देन भी गुजरात के मुख्यमंत्री मंत्री ने ये स्लेब वाले रोड का चालू किया और गांव-गांव स्लेब वाले रोड बनना चालू हुए, वो बीजेपी की सरकार में।
जी। जी। जी।
बीजेपी के दरमियान दरमियान में बीजेपी ने पहला रास्ता ये किया, गांव-गांव स्लेब वाला रोड किया, फिर गांव-गांव पानी की सुविधा की, गांव-गांव स्कूल बनाए, गांव-गांव के अंदर ऐसे कार्य किए कि दर साल के अंदर खेत खेडूतों को मार्गदर्शन देने के लिए कृषि रथ निकाले भारतीय जनता पार्टी ने।
जी। जी। जी।
वो कृषि रथ निकाल के कि आपकी ज़मीन में क्या पाक हो सकता है, क्या क्या फल हो सकते हैं, क्या उगा सकते हो, कौन सी दवा डाल सकते हो, कौन से जंतु को मारने का है, वो सब मार्गदर्शन भारतीय जनता पार्टी की देन है, जो कृषि रथ निकाले और गांव-गांव सबको रथ निकाल कर समझौता किया। दूसरी बात, गांव-गांव लाइट नहीं थी,
जी।
रात को अंधारा हो जावे और लाइट चली जावे तो सात बजे की लाइट जावे तो फिर लाइट ही नहीं आती थी।
जी। जी।
और भारतीय जनता पार्टी ने ज्योति ग्राम योजना जो करी है गुजरात के अंदर, आ-, आ-, आगे आने वाली सर, पहले की सरकार ने जो राज किया है वो राज विकास का नहीं किया, उनने आपसाई का राज किया है।
जी। जी।
मैं भारतीय जनता, मैं टीका नहीं करता हूँ किसी भी पार्टी की, पर मैं भारतीय जनता पार्टी का सेवक हूँ, भारतीय जनता पार्टी में रहा हूँ और भारतीय जनता पार्टी का वफादार हूँ।
जी। जी।
इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने ये कार्य किए हैं। ज्योति ग्राम योजना, ज्योति ग्राम योजना आप विचार करिए कि गांव के अंदर लाइट रात को नहीं होती है तो बेचारे कितने तर-, मच्छरों से, बीमारी से तंग होते थे।
जी।
आज सभी गुजरात के सभी गांव के अंदर ज्योति ग्राम योजना चौबीस कलाक लाइट मिल रही है। ज्योति ग्राम की योजना ये भारतीय जनता पार्टी की देन है।
जी।
विकास करना ये भारतीय जनता पार्टी ने किया है। भले भारतीय जनता पार्टी की कोई टीका करते हुए, पर विकास करा है।
जी।
आप देखो बड़े-बड़े ब्रिज बनाए हैं, कोई विचार नहीं किया था ऐसे बड़े-बड़े ब्रिज बन रहे हैं।
जी।
कोई ने विचार नहीं किया ये सब ट्रेना चलने वाली है।
जी।
विकास इतना सब किया है कि स-, हर सवाल नहीं आता है। अभी अभी एक नई ट्रेन भी अभी चालू करी, bullet train, फिर दूसरी छानी से, अ, हमारे यूपी बिहार के लोगों को जाने के लिए वो ट्रेन चालू करी।
Bullet train, metro train. जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी ने विकास किया है।
जी।
आज कोरोना के दरमियान में हमें और हमारे देश में बहुत बड़ी तकलीफ हुई थी, फिर भी हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने पहली पहल करी थी हिंदुस्तान के अंदर, लॉकडाउन किया था।
जी। जी।
लॉकडाउन के दरमियान में लोगों को बचाने के प्रयास करे, लोगों की चिंता करी, लोगों के आरोग्य के विषय की चिंता करी।
जी।
आज ये विचार किसको आया है? सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को। चिंता किसने की? भारतीय जनता पार्टी के बड़े लोगों ने, मुख्यमंत्री ने, प्रधानमंत्री ने, गृह मंत्री ने, ये सब विचार हिंदुस्तान के लिए, प्रजा के लिए किया, सभी जाति के लिए विचार किया है, एक जाति के लिए नहीं, सभी जाति के लिए भारतीय जनता पार्टी ने सबके लिए किया है, आरोग्य के लिए किया है, सब कुछ किया है।
जी।
और अभी भी भारतीय जनता पार्टी ने फिर से लोगों को मुफ्त में अनाज देने की बात करी है।
जी।
आज की स्थिति में थोड़ी तकलीफ है हिंदुस्तान में, तो हमारी भारतीय जनता पार्टी ने सबको गांव-गांव सस्ते अनाज की दुकान पर जितना रेशन कार्ड मिलता है उतना देने का पहली तारीख से चालू करने वाले हैं।
जी।
पूरे गुजरात में चालू करेंगे हम हम हमारे वाघोड़िया मध्य विस्तार में लोगों को बांट बांटेंगे।
जी।
तो ये एक विचारधारा, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा, ऐसी विचारधारा है कि सही में सेवा का काम करना, सही में विकास करना, सही में सच्चे लोगों को मार्गदर्शन देना, ये भारतीय जनता पार्टी की देन है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार काम तो कर रही है, साथ में आपकी निष्ठा इतनी है कि वाघोड़िया मत विस्तार में आप इंडस्ट्री जहां छोटी बड़ी कंपनियां आई हैं और कई लोगों को रोजगार मिला है, तो आपकी भी उसमें काफ़ी निष्ठा रही है।
मेरे वाघोड़िया 136 मत विस्तार आता है, उसमें वाघोड़िया तालुका आता है और बड़ौदा तालुका भी आता है।
जी। जी। आता है।
और इंडस्ट्रियल एरिया मेरे बड़ौदा जिला के अंदर मेरे वाघोड़िया 136 में शायद ज़्यादा है।
जी।
और सभी को रोजी रोटी के लिए कोई भी गांव का कोई भी जाति का आदमी आया होगा तो वाघोड़िया के वो लोगों को पहले फर्स्ट टाइम में मैं उसको प्रायोरिटी देता हूँ।
जी।
उसके बाद बड़ौदा जिला का कोई भी आदमी आया हो उसको मैं प्रायोरिटी देता हूँ।
जी।
और कोई भी जाति का आदमी आया हुआ है गुजरात का तो भी मेरे से बनता है वो प्रयास करने का प्रयास करता हूँ।
जी।
और दूसरी बात कि मैं बड़ौदा में जन्मा हूँ, मैं भले यूपी में मेरे माँ बाप थे, मैं यू यूपी के लोग मेरे को बोलते हैं, पर मैं तो गुजराती हूँ, गुजराती में पैदा हुआ हूँ।
जी। जी। जी।
तो इसलिए उत्तर भारतीय लोग
जी।
ठेठ ले अहमदाबाद से लेके सूरत तक ले लेकर बड़ौदा, सूरत, सभी छोटे छोटे गांव हैं, उसमें कोई भी मेरा उत्तर भारतीय, कोई भी उत्तर भारतीय, कोई कोई भी जात का उत्तर भारतीय होए शायद मेरे पास आया होगा, उसके काम करने के मैं प्रयास करे हैं।
जी।
और फिर भी आज मैं कहता हूँ कि जब तक मैं हूँ मेरी सांस में सांस है और सच्चा काम होगा और सच्चे काम के लिए मेरे उत्तर भारतीय होए और फर्स्ट प्रायोरिटी में वाघोड़िया मध्य विस्तार के लोग होए, सच्चा काम होएगा तो सच्चे काम के लिए आपके लिए अधिकारी को चौदहवा रतन भी वापरूंगा, इतनी आपको खातरी देता हूँ।
जी। अभी आपने कहा कि आप उत्तर भारतीयों के प्रति इतने संवेदनशील हैं, कभी राजनीति में या यहाँ पर गुजरात की राजनीति में उत्तर भारतीय होने के नाते आपके साथ कभी कुछ भेदभाव या कुछ हुआ है या कहीं कुछ कड़वा अनुभव आपको ऐसा लगा है?
ये चुनाव के दरमियान में क्या है कि हमारे विरोधी होते हैं, वो बात गलत करते हैं।
जी। जी। जी।
हिंदुस्तान में पैदा हुआ हिंदुस्तानी किया जाता है, ऐसा नहीं कि गुजरात में पैदा हुआ या यूपी में पैदा हुआ या महाराष्ट्र में पैदा पैदा हुआ कि राजस्थान में पैदा हुआ, कहीं भी पैदा हुआ वो हिंदुस्तानी कहलाता है।
जी। जी।
सही बात।
दो दूसरे राज्य की बात करते कि ये फलाने राज्य का, ये देव राज्य का है।
जी।
पहली बात तो हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी है, फिर बाद में हिंदुस्तान के सभी जाति के लोग का काम करना फर्ज होता है चुनाव जीतने वाले को।
जी।
कोई भी चुनाव जीता हो, सभी जाति का लोग उसके पास अपेक्षा रखता है कि कुछ काम के लिए दौड़ता है। किसी को परिपत्र चाहिए, किसी को मामलतदार का दाखला चाहिए, किसी को कहाँ बाहर जाना है, तो किसी को टिकट भी चाहिए तो भी उसके अभिप्राय लेने आता है।
जी। जी। जी।
तो सच्ची बात में अभिप्राय लेना है तो जो व्यक्ति आया है उसको शांति से जवाब दो, जो व्यक्ति आया उसके प्रश्न पूछो और उसको जवाब दो और उसको संतोष से भेजो, तो वो, वो तुम्हारे को याद आएगा कि नहीं हम गए थे, मिले थे और उनसे बात भी करी थी।
जी। जी। जी।
और मैं तो यही कहता हूँ सभी लोगों को कि जब तक मैं विधायक हूँ और विधायक के साथ में कुछ मेरे लायक काम हो, कोई भी जाति का चाहे दुश्मन क्यों नहीं होए, आना मेरे पास आधी रात को, मैं आपका काम करूँगा।
जी। जी। जी।
मैं कभी दुश्मनों पे भी पीछे रह के वार नहीं करता हूँ, कभी किससे ज़्यादा बोलचाल भी हो गया तो मैं वार नहीं करता हूँ।
जी। जी।
दोस्त कभी दुश्मन भी बन सकता है और दुश्मन भी कभी दोस्त बन सकता है।
सही। जी।
इसलिए वो नीति मेरी चलती है, वो नीति से मैं चलते आया हूँ।
आपको फिल्म लाइन का, फिल्म इंडस्ट्रीज में आने का शौक कैसे जगा और अभी तक आपने कौन सी कौन सी फिल्मों में या सीरियल में काम किया है?
पहले तो मैंने घोड़े सवारी करता था उस टाइम पे मैं।
जी।
उस टाइम पे भी मैं जब मेरा गांव मेरा देश, देश का शूटिंग काशीपुरा सरार में हो रहा था, उसी टाइम पे मैं घोड़ा लेके काशीपुरा सरार गया था शूटिंग देखने के, भाई कैसा शूटिंग होता है, ये सुनील दत्त का शूटिंग होता था।
जी। जी। जी।
वो आधार से क्या मैं कभी मेरे को घोड़े पे देख ले तो मेरी भी शूटिंग हो जाए, पर वो नम नहीं बात हुई, वापस चला आया था मैं।
जी। जी।
और उसके बाद फिर ये गुजराती पिक्चर के कई लोग मेरे पास आए कि मधु भाई आप ठाकुर का काम करो और ये रोल तुम्हारे को करना है।
जी। जी।
तो मैं कहा ठीक है कर लेंगे, उसमें क्या है। तो ठाकुर ना कोल ने जगमा अनमोल ये फिल्म पहला बनाया, पहला, हाँ, पहला बनाया, उसमें मैं ठाकुर बनता हूँ।
प्रथम फिल्म थी आप। जी। जी।
उसके बाद तो फिर कई फिल्मों में, छोटे छोटे फिल्मों में काम किया है। वो ऐसे ही कि भाई कोई ने पिक्चर बना रहे हैं और अपने पास आते हैं कि ये रोल है आप हमारे लिए करो, तो मैं अवश्य रोल कराए बिना मूल्य।
जी। जी।
कोई के पास आज तक कोई ने फिल्म उतारा है, एक रुपया तक लिया नहीं है मैंने।
जी।
अभी जो भी पिक्चर करते हैं सबको फ्री में करता हूँ, और मैंने पिक्चर बनाया उसमें तो करोड़ों रुपये खर्चा किया था।
जी।
दूसरा पिक्चर ये बनाया था लाइन ऑफ गुजरात।
जी।
लाइन ऑफ गुजरात के अंदर इंस्पेक्टर का काम किया है,
ये आपकी दूसरी फिल्म थी।
हाँ, दूसरी फिल्म में, और डबल रोल में काम किया है, एक धारासभ्य के रूप में करा है, एक इंस्पेक्टर के रूप में करा है, डबल रोल में काम किया है।
जी। जी। जी।
डबल रोल के अंदर दरमियान के अंदर उसमें हिंदी एक गाना मैंने बोला है।
जी। कुछ दो पंक्तियाँ उसकी।
हाँ, हिंदी गाने के अंदर मैंने ऐसा बोला कि ये गाना मैं ऐसा गाना चाहता हूँ।
जी।
वहाँ डायलॉग था, डायलॉग में ऐसा बोला मेरे को कि अब आप बचने की कोई तुम्हारी राहत नहीं है, अब छेली तुम्हारी क्या इच्छा है, सामने विलनों ने लोगों ने मेरे को कहा।
जी। जी।
तो मैंने कहा बोला छेली मेरी एक ही ये है कि मैं हिंदी में गीत गाऊं और हिंदी में गीत गा के ऐसा गाऊं कि मैं नहीं रहूं तो देश के अंदर आज़ादी के दरमियान के अंदर ये गीत समावेश हो, इसके लिए गीत मैं गाता हूँ।
जी। जी। जी।
वो गीत के शब्द थे, सच्चाई की जीत होगी, अब हमारी बारी है, सच्चाई की जीत होगी।
जी।
ऐसे गीत थे, वो गीत को अभी दो दोहरा सकता नहीं हूँ, वो किताब हो ना वो हो तो दोहरा सकता हूँ।
जी।
और वो गीत अभी बाजार में नहीं निकला है।
जी। जी।
जो लाइन ऑफ गुजरात का जो गीत है अभी मैंने किसी को दिया नहीं है, अब थोड़े टाइम में दूंगा तो गीत भी आएगा। और आज़ादी का गीत है, अच्छा गीत है, आज़ादी का गीत है, लोग देखेंगे लाइन ऑफ गुजरात के अंदर तो ये ये गीत का ध्यान आ जाएगा।
जो आपने खुद गाया है।
नहीं, मैंने खुद ने नहीं गाया, मैंने खुद ने एक्शन की है।
जी।
मेरा गाने का तो आ, अलग है, वो, वो मैंने गाया नहीं है।
जी। अभी कुछ सीरियल में भी आप काम कर रहे हैं आगे?
हाँ, अभी एक सीरियल रंजा मुराद के साथ एक सीरियल में काम कर रहे हैं।
कोई प्रोजेक्ट है? जी।
उसमें रंजा मुराद साहब जी बड़े बहुत बड़े साधु बनते हैं और मैं एक संसद के रूप में उनको मिलने जाता हूँ और उनको उनके पास जाता हूँ तो मैं कहता हूँ कि महाराज श्री आपका आशीर्वाद लेने में आया हूँ, आने वाले चुनाव में मेरे को आपका आशीर्वाद होगा, अवश्य मेरा विजय होगा।
जी। जी।
ठीक है, आप वो साधु के पास जाते थे, उसके पास जाओ, मेरे पास क्यों आए? तो मैं ऐसा बोला कि महाराज श्री आपसे बढ़कर तो कोई नहीं है, इसलिए आपके पास आया हूँ, आपके चरणों में पाँव पड़ रहा हूँ। फिर जाओ तथास्तु जीतोगे। जीतने के बाद फिर उनको हाथ लेके जाता हूँ कि मैं जीत गया हूँ आपके चरणों द्वारा, हाँ, वो ये शूटिंग अभी हुआ है और आगे और काफ़ी शूटिंग होने वाले बाकी है, ये शुरुआत हुई है।
आपके आशीर्वाद से। आपका जो ड्रीम है, आगे का स्वप्न क्या है?
बस आगे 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 का एक ही सपना है मेरा कि मैं ये माधव तालाब में
जी। जी।
ये बजरंग बली की मूर्ति सवा सौ फुट ऊपर इकतीस फुट प्योर प्योर स्टील की मूर्ति जो डेढ़ करोड़ की मूर्ति है वो बन गई है, बनकर तैयार है।
जी। जी। जी।
बस अभी बिल्डिंग भी तैयार हो रही है, खाली चालीस फुट ऊपर ले जाकर वहाँ बजरंगबली दादा को ऊपर बिठाना है, दो लिफ्ट लगाना है, ब्रिज बनाना है और पंचमुखी हनुमान की प्रार्थना है मेरी कि पंचमुखी हनुमान बिठाऊंगा तो उसके लोग दर्शन भी करेंगे, तेल भी चढ़ाएंगे।
जी।
पर ये ये स्टील के जो बजरंगबली वो ठेठ ऊपर है कि ऊपर जाने से पूरा बड़ौदा शहर दिखेगा और ये मेरी भावना है कि जो अखा रिंग बनेगी ऊपर ठेठ तो वहाँ दुनिया भर के दूरबीन रखे जाएंगे
जी। जी। जी।
दूरबीन में लोग वहाँ से देखेंगे ऊपर से कि बड़ौदा शहर कहाँ है, राजमहल कहाँ है, ये सब दिखेगा। ये अक्खा भावना मेरी है और ये सब बनाकर बड़ौदा शहर को अर्पण करने वाला हूँ मैं कॉरपोरेशन को देने वाला हूँ।
जी। जी।
उसका उसका हैंडलिंग पूरा कॉरपोरेशन करेगा, उनको देने का तैयार हूँ। और ये बनाया है मैंने संस्था, मेरे बेटे के नाम की एक संस्था रजिस्टर बनाई है अमित एजुकेशन ट्रस्ट बनाया है।
जी।
और ट्रस्ट बनाकर किसी के पास से भी चंदा लिया है तो चेक से पैसा लिया है कैश किसी के पास से नहीं लिया।
जी। जी।
और चेक से लेकर उनको पावती दी है कि उनको इनकम टैक्स में भी रिबेट मिले और खर्चे भी कर सकते। ऐसी हम लोग पावती छापी है, वो पावती रजिस्टर पावती दिया जाती है। पूरा जो रुपया लगा है हमारे श्रीवास्तव परिवार का लगा है और दूसरे जो लोग लगाए पैसा, मेरे यार दोस्त जिनके मैंने 25 साल के दरमियान में काम किए और काम करके वो करोड़पति लाखोंपति बने, ऐसे लोगों ने भी मदद करी है और मदद के आधार पे चल रहा है।
जी। जी।
आज आठ से नौ करोड़ रुपया खर्चा कर दिया है और अभी दस एक करोड़ रुपया खर्चा है तो वो भी पूरा हो जाएगा।
जी।
ये मेरी आराधना है, ये मेरी तमन्ना है, ये मेरा ख्याल है, ये करना मेरा लिए कर्तव्य है।
जो आपका स्वप्न है हनुमान जी की प्रतिमा का, कितने फुट की ये प्रतिमा है और वहाँ पर नाम क्या रखा गया है?
इकतीस फुट की मूर्ति है
जी।
जो पूर्ण प्योर स्टील की है।
जी।
अब उसकी तो मूर्ति तो तैयार हो ही गई है।
जी।
और ऊपर ठेठ ऊपर बैठेगी सवा सौ फुट के ऊपर, और उसका नाम हनुमानगढ़ रखा है।
जी। जी।
कॉरपोरेशन में भी परमिशन हमने हनुमानगढ़ की मांगी।
जी।
कलेक्टर में भी हमने परमिशन मांगी हनुमानगढ़ की, और हमें परमिशन मिली और हमने बनाया है।
जी।
उसका नाम हनुमानगढ़ रखा है। और नीचे फिर पंचमुखी हनुमान और कालका माता भी आएगी शायद।
जी। जी।
ऐसे चित्रकूट महाराज है वो भी आएंगे शायद।
जी।
ये तीन मूर्ति नीचे भी आएगी।
जी।
वो दर्शन के लिए रहेगी। और ऊपर सभी जाएंगे तो लगेगा कि vadodara शहर देखा है, vadodara, vadodara शहर के हाईवे देखना है, गांव देखना है, वो भी सबको दिखेगा। और पहली जो मेरी पसंदता ये है कि ये बजरंगबली स्थापना होगी और सभी देवी देवता की स्थापना होगी और ब्रिज भी बनेगा, सब कुछ भी बनेगा।
जी। जी। जी।
तो पहली प्रायोरिटी मेरे वाघोडिया तालुका के माता बहनों को देने वाला हूँ मैं।
जी।
कि आपके बदौलत मैं विधायक बना।
जी।
आपके आशीर्वाद से मैं विधायक बना।
जी।
आपके वोट से मैं विधायक बनकर मैंने जो काम किया है वो काम धर्म का किया है और ये बनाया है बजरंगबली का हनुमानगढ़।
जी। जी।
ये हनुमानगढ़ का नाम रहेगा, हम रहे कि ना रहे, वो नाम रहेगा कि मधु श्रीवास्तव ने या मधु श्रीवास्तव के परिवार ने ये बनाया है।
जी।
तो मधु श्रीवास्तव कौन थे और क्या थे, तो वहाँ वाघोडिया का नाम आएगा कि मधु श्रीवास्तव वाघोडिया के विधायक थे।
जी।
तो ये विधायक वाघोडिया का ही है और ये हनुमानगढ़ भी वाघोडिया के नाम पे चलेगा, इतना मैं कह सकता हूँ।
जी। वहाँ पर जो ब्रिज बनने वाला है वो झूलता ब्रिज और बड़ा एक घंट भी जो मंदिर पर लगने वाला है, साथ ही कुछ लाउड स्पीकर का भी आयोजन किया गया है, क्या कहना चाहेंगे?
ये मेरी भावना है और जो बड़ा घंट आता है बजाने का, वो घंट इतना बड़ा आएगा और उसमें पूरा इलेक्ट्रॉनिक लगाया जाएगा।
जी। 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 जी।
शाम को छः बजे बजेगा, सुबह छः बजे बजेगा।
जी।
और जो आधुनिक माइक लगेंगे वहाँ, आधुनिक माइक के अंदर
जी।
संगीत के साथ हनुमान चालीसा कब बजेगा और हनुमान चालीसा सुबह बजेगी, हनुमान चालीसा शाम को बजेगी। ये मेरी भावना है, ये मेरा करने का भावना है कि ये होना चाहिए।
जी। जी। जी।
और पूरे महादेव तालाब को इतना श्रृंगारा जाएगा कि लोग सांझ पड़े तो ये देखने आएंगे क्या श्रृंगार किया है।
जी। जी। जी।
बस वो मेरी भावना है जीवन के अंदर। जीवन में मनुष्य अवतार मैंने लिया है, एक ध्येय मेरे दिमाग में है कि मैं बजरंगबली को भगत हूँ, बजरंगबली की सेवा करते आया हूँ और बजरंगबली का आशीर्वाद मेरे पे है, तो वह उनके आधार पर ये मेरी भावना है हनुमानगढ़ बनाने की।
जी। जी।
और ये मेरी भावना है ऐसा ब्रिज बनेगा कि बड़ौदा शहर के अंदर जो भी आएगा तो बड़ौदा में उतरेगा तो ब्रिज पहले देखने आएगा कि भाई ये झूलता ब्रिज कैसा ब्रिज है।
जी।
वो ब्रिज मैंने बनाया है, इसके लिए बनाया है कि एक वाड़ी एरिया का नाम रहे।
जी। जी।
वाड़ी एरिया को लोग थर्ड क्लास एरिया बोलते थे, आज मैं वाड़ी एरिया को फर्स्ट क्लास बड़ौदा शहर में बनाना चाहता हूँ। ये मेरी भावना है और ये ब-, ये करके रहूँगा, जो जब, जब तक मैं रहा तब तक मेरी ये भावना है।
जी। सबके कोई ना कोई पसंदगी के व्यक्ति होते हैं, व्यक्तित्व होता है। आपका राजनीति में पसंदगी का व्यक्तित्व कौन है और क्यों है, किसे मानते हैं आप?
राजनीति में तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि मैं बजरंगबली दादा को मानता हूँ।
जी।
उसके बाद राजनीति के बड़े पत्थर नरेंद्र मोदी जी को मैं मानता हूँ।
जी।
उसके बाद अमित शाह जी को मानता हूँ।
जी।
उसके बाद गुजरात के रूपानी जी को मानता हूँ, नायब मुख्यमंत्री जी को मानता हूँ, गृह मंत्री को मानता हूँ।
जी। जी। जी।
अच्छे काम करते आए, भारतीय जनता पार्टी के काम करते आए और सभी जाति के लोगों को काम करने के प्रयास करते आए।
जी।
ये सभी मेरे भारतीय जनता पार्टी के मिनिस्टर, गृह मंत्री, प्राइम मिनिस्टर जो भी है सब भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा काम करा है।
जी।
ये, ये, ये डेढ़ साल लॉकडाउन के अंदर, कोरोना के अंदर जो सेवा बजाई है हमारी भारतीय जनता पार्टी के सैनिकों ने, हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जो सेवा बजाई है, धन्यवाद के पात्र है मेरे भारतीय जनता पार्टी के लोग, मेरे कार्यकर्ता के लोग और मेरे हिंदुस्तान के सभी युवानों, वडीलों की मैं खूब खूब धन्यवाद हृदयपूर्वक करता हूँ।
जी। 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 आखिर में मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा कि आप, अ, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के प्रति निष्ठावान हैं, आगे आप राजनीति में आपको कहाँ पर देख रहे हैं, कहाँ क्या आपका ड्रीम है, स्वप्न है आगे?
बस आगे ये छेला चुनाव लड़ना है मेरे को और ये हनुमानगढ़ बनाने के लिए, और लड़ना नक्की है और अवश्य जीतना नक्की है, और जीत मेरे को बजरंगबली दादा ही देंगे।
जी जी जी। जी।
उनके आशीर्वाद पर ही हूँ, उनके आधार पर ही जी रहा हूँ, और वही मेरे को जिवाएंगे, वही मेरे को आगे लाएंगे।
जी।
ये मेरी भावना बजरंगबली दादा के साथ है।
कोरोना की महामारी चल रही है और तीसरी लहर की भी संभावना है, जनता को आप क्या संदेश देना चाहेंगे और आपके जीवन के ऊपर से भी जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं पूरे हिंदुस्तान के सभी भाइयों बहनों वडीलों और नान छोटे छोटे मेरे बच्चे हो, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो सरकार की धारा धोरण है कि भाई तीसरी लहर को अब से बचना है अपने को, तो तीसरी लहर को बचाने के लिए सरकार ने जो सूचना दी है कि मुंह के अंदर बांधकर 5 फुट दूर रहकर चलना,
जी। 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 जी।
उसको धारा धोरण से चलते रहोगे, वो तीसरी लहर भी है वो भी आकर चली जाएगी, चौथी लहर आएगी तो भी चली जाएगी।
जी।
ये सरकार और जो आरोग्य के निष्ठान है जो सूचना देते हैं कि ये, ये पालन करो, वो पालन से चलोगे तो अवश्य आप लोग जिंदा रहोगे, अमर रहोगे और कोरोना को टक मारकर आगे बढ़ोगे।
हिम्मत नहीं हारना है,
कोरोना के साथ में हिम्मत रखना, हिम्मत हारना नहीं, कोरोना के साथ लड़ना, ये आप मेरी भावना आप सब लोगों के साथ है।
जी। तो दर्शक मित्रों, ये थे वाघोडिया के 6 टर्म से विधायक और हनुमान जी के परम भक्त और जो बोलते हैं वो करके दिखाने में मानते हैं धारासभ्य श्री मधु श्रीवास्तव, और उनके भविष्य की हम लोग भी शुभकामना चाहते हैं और इसी के साथ हम उनका धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमारे स्टूडियो के लिए और दर्शकों के लिए दिया। इसके लिए हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। शुक्रिया, धन्यवाद।
ICB को, न्यूज को मेरे ओर से, दिल से, हृदय से मैं, मैं इनको शुभकामना भिजवाता हूँ।
जी। जी।
आप आगे बढ़ते रहो। आज गुजरात में है, कल हिंदुस्तान में है और पूरे दुनिया में आप छाओ। ICB चैनल 20 को मैं आज शुभ शुभकामना देता हूँ।